मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। मात्र पांच महीने की ocd और पांच घंटे में हुई ठीक, वो भी बिना दवाई। Religious ocd के बारे में आप जानते ही हैं कि भगवान के प्रति बुरे विचार आना, सेक्सुअल विचार आना, लात मारने वाले, मूर्ति को तोड़ने वाले या शूशू पेशाब टॉयलेट वीर्य चढ़ाने वाले विचार आना, और उसके बाद भगवान से डर लगना, सजा का, बीमारी का कोई भी डर आना, तो ये है Religious ocd. और इससे मुक्ति मात्र पांच घंटे में कैसे संभव है, ये बताने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं चंद्रगुप्त जी। चंद्रगुप्त जी द्वारका से आए हैं और ये दो दिन मेरे साथ यहाँ ऑफलाइन रहे हैं। आज दूसरा दिन है, लेकिन दूसरे दिन के शुरुआत में ही ये ठीक हो गए हैं। ठीक तो ये कल भी हो गए थे, आज तो मात्र हमने इनकी पॉलिशिंग की है। तो ये कैसे ठीक हुए, क्या इनकी प्रॉब्लम थी, ये पूरा अपना विवरण सुनाएंगे। तो इन्हीं से सुनते हैं इन्हीं के बारे में कि इनकी ocd कैसे बिना दवाई सौ परसेंट ठीक हुई। जी चंद्रगुप्त जी, आपको दो बार मुबारकबाद।
सर मुझे
पहली मुबारक तो ये कि आप ऑफलाइन इलाज लेने के लिए पहुंचे, और दूसरी मुबारकबाद इसके लिए कि आप मात्र पांच घंटे में ठीक हो गए। और एक मैं तीसरी चीज का धन्यवाद आपको देना चाहूंगा जो स्पेशल है, सिर्फ आपके लिए ही है। बाकी लोगों को मैं इस काबिल नहीं समझता, समझता कि वो इस thank you को लेने के काबिल हैं। वो ये कि आपने Religious ocd का इलाज लेने में देरी नहीं की, कुछ महीनों के अंदर ही आप इलाज लेने पहुंच गए, वरना लोग सालों साल, दशकों तक बीमारी के साथ जीते रहते हैं, घुट घुट के मरते रहते हैं, लेकिन इलाज लेने नहीं पहुंचते हैं। इसलिए आप जल्दी आए, इसलिए आपको तीसरा सबसे स्पेशल thank you भी मिल रहा है। तो अब आप बताइए सभी व्यूअर को कि आप कितने प्रतिशत ठीक हो चुके हैं?
सर मैं सौ प्रतिशत ठीक हो चुका हूँ।
अच्छा, आप सौ प्रतिशत अपने आप को ठीक महसूस कर रहे हैं। एक बार व्यूअर को ये बताइए कि आपकी समस्या क्या थी, क्या क्या आपको लगता था, वो आप विस्तार से खुल के बता दीजिए।
मुझे sir religious O C D religious O C D थी सर, वो भी मुझे पढ़ाई नहीं करने दे रही थी, मतलब जो मेरी स्टडी थी उसमें बाधा कर रही बाधा दे रही थी, मतलब पाँच महीने से।
जी जी, Religious ocd में क्या क्या ऑब्सेशन थे, क्या कंपल्शन थे?
हाँ जी। ऑप्शन सर सेक्सुअल विचार आना गॉड के प्रति और लात मार देना
जी
और यही यही समस्या थी सर।
अच्छा अच्छा। और इसमें कंपल्शन क्या क्या थे?
कंपल्सन तो था सर ये था, मैं अपनी पढ़ाई नहीं कर पा रहा था, पढ़ाई से डरता था।
हाँ जी।
हाँ जी, और अकेले महसूस करता था, घर पर अकेला ही पड़ा रहता था मतलब।
जी जी। और वो डिप्रेशन में जा रहे थे धीरे, over thinking, depression.
लाइब्रेरी से डिप्रेशन की स्थिति थी sir, over thinking इसी के कारण हो गई थी।
जी जी जी।
जी
आप दो दिन के ऑफलाइन वर्कशॉप में आए, तो यहाँ आकर आपने ऐसा क्या सीखा कि ocd सौ परसेंट ठीक हो गई?
हाँ जी, यस सर। मैंने सर यहाँ पर गाली थेरेपी सीखी।
Very good. देखिए, गाली लोग दूर दूर से कोई अच्छी अच्छी थेरेपी सीखने के लिए आते हैं, लेकिन आपने गाली थेरेपी सीखी, इससे कैसे आप ठीक हुए?
हाँ जी, हाँ जी, गाली थेरेपी तो सर मेरा कॉन्फिडेंस मतलब बूस्ट हो गया, अच्छा कॉन्फिडेंस हुआ है।
हाँ जी जी। तो अभी आप कैसा महसूस कर रहे हैं?
अब मैं अच्छा महसूस कर रहा हूँ सर।
अच्छा, इसके अलावा दो दिन में और कौन सी अच्छी चीजें रही जिनसे आपका बिलीफ बदला, आपकी सोच बदली?
दो दिन में sir
कुछ भी आप ऐसे टिप्स बता सकते हैं?
A B C D, A B C D sir, वो मुझे तो सर वो ही पकड़ के रखना है बस अब।
अच्छा, A B C D, वो फार्मूला आपके, बस बस बस, बिल्कुल वही इलाज है, उसमें सारी चीजें आ गई।
हाँ, वही इलाज है, वही इलाज है, ए बी सी डी। हाँ जी, ए का मतलब है ट्रिगर और बी का मतलब कंपल्सन जो भी है,
ओ हाँ जी, बी का मतलब ऑब्सेशन।
ऑब्सेशन आते, विचार आते हैं, उनसे मतलब लड़ना है, उनसे भागना नहीं है।
हाँ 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 बिल्कुल, सामना करना है,
और जो हमारा ट्रिगर है उसके उससे भी छिपना नहीं है मतलब।
सामना करना है।
और सी का मतलब कंपल्सन सर,
सी का मतलब संभावित डर।
सम संभावित डर जो भी है, हाँ,
जी,
उसको मतलब डर को जीना नहीं है,
डर को फेस करना है, उससे भागना नहीं है।
फेस करना है।
बिल्कुल आपने सीखा और आप ठीक हो गए।
हाँ जी, ठीक, मेन बात।
मेन बात तो ये है कि आपका ठीक होना, रिजल्ट आना ही महत्वपूर्ण होता है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
बाकी हो सकता है आप एक्सप्लेन वो ना कर पाओ जो आपने सीखा, लेकिन आप ठीक हो गए, इसके आगे सारी चीजें फीकी पड़ जाती हैं।
हाँ जी, हाँ जी। यस।
तो इन दो दिनों के दौरान आपने जो सीखा उससे संबंधित और कुछ बातें आप शेयर करना चाहो?
सर मैं यही शेयर करना चाहूँगा सर, मतलब डर है मेन चीज़।
हाँ
हाँ, ocd मतलब ocd का नाम डर है, डर निकाल दो ocd निकल जाएगी सर।
जी बिल्कुल। और भगवान से संबंधित क्या सीखा?
भगवान से संबंधित सर, भगवान कोई व्यक्ति विशेष नहीं है।
जी
हाँ, भगवान तो एक ऊर्जा है, एनर्जी है सर।
हाँ, एनर्जी है, ताकत है, जिसे हम नियम भी कह सकते हैं।
हाँ हाँ, ये तो काल्पनिक बना दिए बस।
हाँ
इंसान में, किसी इंसान में इतनी ताकत नहीं है वो भगवान को बना सके,
बिल्कुल बिल्कुल आपने
क्योंकि उसने तो पूरी सृष्टि बनाई है ना सर।
बिल्कुल, जो सृष्टि को बना सकता है उसको इंसान कैसे बना सकता है?
हाँ जी, सृष्टि, हाँ हाँ, इंसान कैसे बना सकता है, यही तो बात है।
इसका मतलब फिर भगवान तो, इंसान तो ऐसी हजारों लाखों सृष्टियां भी बना सकता है, भगवान को वही बना सकता है जो उससे भी बड़ा हो।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, उससे भी बना
तो इंसान तो फिर भगवान से भी बड़ा हुआ।
इंसान से नहीं, हाँ
इसलिए हमने अपनी सोच को बदलना है और आपकी सोच बदल चुकी है, ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी। सोच को बदलना। हाँ जी। यस।
हजारों लाखों इंसान हैं जो Religious ocd से पीड़ित हैं, जीवन जी नहीं पा रहे हैं, घुट घुट के मर रहे हैं, मर भी नहीं पा रहे हैं, जिंदा लाश बन के जी रहे, तो उनके लिए आप कोई मैसेज देना चाहो?
घुट घुट के मारे जिंदा लाश है। उनके लिए सर मैं यही मैसेज देना चाहूँगा सर, आपके पास आए राजेंद्रपुर ocd को हराने का नाम सर Rajender Jodhpuria सर है।
जी जी
हाँ जी, वही है सर। मतलब किसी वैसे मतलब किसी के चक्कर में ना फंसे, शुरुआत में ही बढ़िया जगह आ जाए।
जी
हाँ जी, नहीं तो लेट करोगे तो आपका सर फिर टाइम खर्च होता चला जाएगा।
जी
हाँ जी, मैं भी काफ़ी विश्लेषण के बाद मतलब सर्च करके बढ़िया जगह पहली बार ही आपके पास आया हूँ सर।
जी बिल्कुल, आप बहुत जल्दी और सही जगह पर पहुंच गए, वरना भटकते तो भटकते ही रह जाते।
हाँ जी। हाँ जी बिल्कुल। मुझे सर घर से चलने से पहले ही एक विश्वास था, सौ परसेंट नहीं एक हज़ार परसेंट कि जहाँ मैं जा रहा हूँ बिल्कुल अच्छी जगह जा रहा हूँ।
जी
मैं किसी लुटेरे के पास नहीं जा रहा, मैं बिल्कुल अपने मन से और मतलब एक अच्छी जगह जा रहा हूँ, एक अच्छे इंसान के पास जा रहा हूँ।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल,
क्योंकि परमात्मा भी चाहती है ना कि हम अच्छे इंसान के पास जाए सर।
हाँ। अच्छा, क्योंकि बहुत से लुटेरे हो सकते हैं, तो कुछ लोगों ने लूट को अनुभव भी किया हो, तो कुछ लोग अभी भी विश्वास नहीं करते।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
जैसे मैं पहले पैसे देने के लिए कहता हूँ तो कुछ लोग तो आते ही नहीं कि पहले पैसे देंगे तो फ्रॉड होगा पक्का।
हाँ जी, हाँ जी।
इस विषय में आप कुछ कहना चाहोगे?
फ्रॉड तो सर वही वही बात है सर, विश्वास तो करना पड़ेगा ना।
हाँ
हम्म। वो तो इंसान के चेहरे से, इंसान के स्वभाव से पता पड़ जाता है ना सर।
हाँ
हाँ, वही है ना, इंसान की बातों से पता पड़ जाता है किस स्वभाव का आदमी है।
बिल्कुल। चलिए, आपने विश्वास किया और आपका विश्वास विजयी हुआ, तो मेरी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ है।
विजय सर। Yes sir.
तो अंत में आप ये बताइए कि अब आपकी लाइफ आगे की कैसी रहेगी, आप कैसे अपना जीवन अब नए सिरे से प्रारंभ करेंगे?
अब सर मैं अपनी अब सर मैं अपनी लाइफ बिल्कुल स्वतंत्र जीऊंगा सर। ocd पोसीडी मैं कोई ना ही यूट्यूब पे सर्च करूंगा ना ही गूगल पे। बस अब मैं जान चुका हूँ क्या कॉन्सेप्ट है, क्या चीज़ है आपके द्वारा सर।
जी
बस ये मैसेज देना चाहूँगा सर, भटके नहीं, एक बार ही अच्छी जगह आ जाए।
जी
हाँ, ज़्यादा जगह नहीं भटके, मतलब शुरुआत में ही आप अच्छी जगह आ जाओ, बस यही कहना चाहूँगा सर।
चलो, आप हमेशा खुश रहो और खुशियां बिखेरते रहो।
Yes sir. Yes sir.
आने वाले दिनों में आप मानवता के लिए एक वरदान साबित होंगे, ये मैं दिल से कहता हूं।
जी। Yes sir.
इन्हीं शुभ शुभकामनाओं के साथ आपको मैं विदाई देता हूं। अब आप अपने जीवन के सुहाने सफर पर मजबूती से कदम बढ़ाओ।
Yes sir.
मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है।
समस्या तो हर रोज है।
चंद्रगुप्त जी, मेरी तरफ से ये छोटी सी आपको भेंट है, इसे आप जरूर पढ़िएगा।
ठीक सर।